Bihar board से जितने भी छात्र मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा 2021 में उत्तीर्ण कर लिए हैं और जिनको इंटरमीडिएट में एडमिशन कराना है, उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर निकल कर आया है और आपके एडमिशन की पूरे प्रक्रिया के बारे में Bihar board के तरफ से जानकारी दिया गया है। तो आइए आज के नोटिफिकेशन के एक एक बात को समझते हैं। यहाँ पे देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया कि रजिस्ट्रेशन के दौरान ही स्कूल कॉलेज का चॉइस भी देना होगा, अर्थात कि आपको क्लास 11th में किस स्कूल या कॉलेज में एडमिशन लेना है उसके बारे में आपको रजिस्ट्रेशन के दौरान ही बता देना होगा। आगे बताया जा रहा है कि ग्यारहवीं में दाखिले की प्रक्रिया शुरू, पंजीयन शुल्क तीन सौ रुपया। इस साल आपको पंजीयन शुल्क पिछले साल भी तीन सौ था, इस साल भी तीन सौ ही रहेगा। Bihar board ने 2021 से 22 के सत्र में, अर्थात 2021 से 22 में इलेवेंथ करना है और 22 से 23 में ट्वेल्व करना है, तो उनके लिए नामांकन की प्रक्रिया के आगे बताया जा रहा है कि ofss के माध्यम से आपका नामांकन होगा और कला, विज्ञान और वाणिज्य संकाय में नामांकन के लिए विद्यार्थियों को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। अर्थात को आपको रजिस्ट्रेशन करते समय बताना पड़ेगा कि आप आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स किससे क्लास 11th और ट्वेल्व करेंगे। बोर्ड की माने तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए सभी कोटि के विद्यार्थियों को तीन सौ रुपये शुल्क देना पड़ेगा। अर्थात कि जो रजिस्ट्रेशन फीस रखा गया है तीन सौ रुपया, इसमें कोई भी छूट नहीं मिलेगा। आप चाहे किसी भी कास्ट से हो, आपको तीन सौ रुपया देना ही पड़ेगा। देखिए लिखा गया सभी कोटि के विद्यार्थियों को, चाहे आप आर्ट, साइंस, कॉमर्स किसी के लिए अप्लाई करें। आगे जानकारी दिया जा रहा है कि विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन शुल्क ऑनलाइन ही जमा करेंगे, ऑनलाइन मोड में पेमेंट करना होगा। रजिस्ट्रेशन के दौरान ही छात्रों को स्कूल कॉलेज चॉइस भी देना होगा। छात्र चाहे तो अपने ही स्कूल में ग्यारहवीं में नामांकन ले सकते हैं, यह विकल्प बोर्ड द्वारा दिया जाएगा। कि आप जिस स्कूल से मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण करनी है, अगर अगर वो प्लस टू होगा तो आप उसमें भी इलेवेंथ में एडमिशन ले सकते हैं। ये विकल्प भी इस साल आपके लिए मौजूद रहेगा। आगे देखिए नीचे जानकारी दिया गया है कि क्यों इस साल समय लग रहा है। तो सीबीएसई और आईसीएसई छात्र का भी एडमिशन Bihar board कराता है दसवीं के बाद ग्यारहवीं में, तो उन्हीं का रिजल्ट नहीं आया, इसीलिए अभी इतना समय ले लिया Bihar board. यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि सात चरणों में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया होगी। नामांकन की जानकारी के लिए Bihar board प्रोपेक्टस भी जारी करेगा, अर्थात कभी प्रोपेक्टस नहीं जारी किया Bihar board, इसके लिए बाकायदा एक प्रोपेक्टस जारी करेगा। कब जारी करेगा आगे जानकारी दिया गया है। इसमें लिखा जा रहा है कि इसमें छात्रों को फॉर्म भरने में सुविधा होगी, उस प्रोपेक्टस में सभी जानकारी मिल जाएगी कैसे आपको फॉर्म भरना है। बोर्ड की माने तो सात चरणों में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की जाएगी, सारी प्रक्रिया ऑनलाइन होगा, ofss के वेबसाइट पे ही सारा प्रक्रिया होगा। यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि नामांकन के लिए विद्यार्थियों को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। नामांकन के लिए Bihar board प्रोपेक्टस भी जारी करेगा और आगे निर्देश दिया गया है, ये सभी निर्देश महत्वपूर्ण है कि इसका आपको पालन करना है। बोर्ड के W W dot O F S S online dot in पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। छात्र को अपना email ID, mobile number, photograph और हस्ताक्षर को स्कैन करके देना होगा। आप एक valid email ID, mobile number और अपना फोटोग्राफ और हस्ताक्षर जो है न्यू आपका फोटोग्राफ जो इस समय का दिया गया फोटोग्राफ हो पासपोर्ट साइज, उसको तैयार रखें। फॉर्म भरने के बाद शुल्क जमा करने का विकल्प मिलेगा छात्रों को। इसके बाद रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। फोटो को सही से स्कैन करके लगाए ताकि आगे नामांकन के समय कोई दिक्कत नहीं हो। यहाँ पे स्पष्ट रूप से जानकारी दिया गया है कि जिस स्कूल कॉलेज में आप नामांकन लेना चाहते हैं उसके विकल्प का चयन यहाँ आपको भरने के लिए दिया जाएगा। जब ऑनलाइन एडमिशन की प्रक्रिया शुरुआत होगा, इसमें आप एक से लेकर और यहाँ पे देख पा रहे हैं बीस तक कॉलेज भर सकते हैं। आवेदन में विकल्प भरते समय यह सुनिश्चित करें कि जो विकल्प आप पहले भरेंगे उसी के अनुसार आपका चयन किया जाएगा। इसमें आपका एडमिशन लेने का पहले मन है कि मुझे इसी में एडमिशन लेना है तो कॉलेज को आपको सबसे ऊपर भरना है और ये नहीं है कि आप भर देंगे तो आपको उसमें एडमिशन हो जाएगा। उसके बाद आपके मार्क्स के अनुसार इस साल सभी प्रक्रिया, ना एग्जाम होगा ना ऑनलाइन इंटरव्यू होगा, सभी प्रक्रिया आपके मार्क्स जितना आपका नंबर आया होगा टेंथ में उसी के अनुसार आपको कॉलेज मिलेगा। कुल मिलाकर आज के नोटिफिकेशन की सारांश की बात करें तो Bihar board देखिए नोटिफिकेशन जारी करके बता रहा है कि क्लास टेंथ के सभी छात्र अपना आरक्षण कोटि के अंतर्गत लाभ चाहिए, वो अपना जाति आय बनाकर तैयार रखे। आप अपना एक photo, valid email ID, mobile number के साथ साथ आप अपने सभी तैयारी, अपने कॉलेज का लिस्ट पहले से पता करके आपको तैयार रखना है, क्योंकि Bihar board जल्द ही एडमिशन की प्रक्रिया शुरू करेगा। इस नोटिफिकेशन में डेट नहीं बताया गया, सिर्फ लिखा गया कि जल्द ही प्रोस्पेक्टस जारी कर दिया जाएगा। एक जून से आपके एडमिशन के लिए ऑनलाइन शुरू हो जाएगा ofss पे, तो जो भी डॉक्यूमेंट है आप तैयार रखें। और मार्कशीट को लेकर आपको ज्यादा चिंता लेने की बात नहीं है। सिर्फ मैट्रिक बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं और आपके पास जो ऑनलाइन कंप्यूटराइज मार्कशीट आप डाउनलोड किए हैं उसी के आधार पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और एक जून से देखिए आपकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगा एडमिशन का, और उसके बाद एक जून से आपका मार्कशीट भी मिलना शुरू हो जाएगा। पहले आपको रजिस्ट्रेशन में सिर्फ मार्क्स आपसे पूछा जाएगा, तो आप जो अपना कंप्यूटराइज मार्कशीट निकाले हैं उसी के आधार पर आप भर सकते हैं। एडमिशन के लिए लिस्ट जारी होगा, जब अपने कॉलेज में आप जाकर एडमिशन कराएंगे तो तब तक उस समय तक Bihar board मार्कशीट का भी वितरण सभी छात्रों के लिए कर दिया रहेगा। तो आज के नोटिफिकेशन में बस इतना ही था। जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।